दक्षिन पश्चे मानसून के सक्रिय होने के चलते मोसम विभाग ने राजस्थान के 19 जिलों में भारी बारिश की चेतावनी जारी की है 24 गंटों में प्रदेश के पिलानी में 133 किलोमीटर सरवाधिक बारिश दर्ज की गई है वहीं बीकानेर, बुंदी, धोलपूर, जैपूर, चितोडगर समेत कई जिलों में भारी बारिश का नजारा देखने को मिला है इधर धोलपूर में जहां मुसलाधार बारिश के चलते शहर के सडके तालाब में तब्दील हो गई तो वहीं बूंदी में नदी नाले उफान पर रहे। जुन्नों में जम कर बादल बरसे तो कई इलाके जलमगन होने से लोगों को परेशानी झेलनी पड़ी। वहीं बूंदी में भारी बारिश के चलते भीम, तल, रामेश और महादेव और तलवास के ख्षेत्रों में जरने शुरू हो गये। बारा जिले के नाहरगड के कपिलधारा में भी जरना तेज हो गया। इधर बीकानेर में भारी बारिश के चलते NDRF के टीम मंगवानी पड़ी। मौसम विभाग के मताबिक राजस्थान में अब तक जुलाई में सामाने से 28 फीजदी ज्यादा बारिश हो चुकी है। बीते दो दिनों में 17 जिलों में भारी बारिश हुई है। वहीं आगामी 48 घंटों में 19 जिलों में भारी बारिश की चेतावनी दे गई है। मानसून पूर्वी और दक्षिनी राजस्थान में ज्यादा सक्री रहेगा। मौसम विभाग ने राजस्थान की राजधानी जैपूर, सहित, अजमेर, बारा, भीलवाड़ा, बूंदी, चितोडगड, जहलावाड, कोटा, प्रताबगड, टोंक, अलवर, बासवाड़ा, दूंगरपूर, राजसमंद, बीकाने, जूरू, जोदपूर, नागोर और पाली में भी भारी बर्शा का अलर्ट जारी किया है।